जय हिंद दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे official YouTube channel SK jobs Gyan में। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं FCI food corporation of India के द्वारा हरियाणा के लिए Watchman की रिक्वायरमेंट्स जारी कर दी गई है। तो दोस्तों, आगे हम आपको वीडियो में इसी के बारे में पूरी जानकारी देने वाले हैं। तो दोस्तों, इससे पहले जो है पंजाब के लिए भी Watchman की पोस्टें जारी की गई थी। तो दोस्तों, अगर आपने अभी पंजाब के लिए अप्लाई नहीं किया है तो आप उसके लिए भी अभी अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों, आगे हम आपको वीडियो में इसका पूरा एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में बताने वाले हैं। तो दोस्तों, अगर आप हमारी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो हमारे चैनल sk jobs gyan को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल के आइकन को दबाएं ताकि आगे भी हम आपके लिए ऐसे ही और नई नई वैकेंसीज़ की डिटेल लेकर आते रहें। तो दोस्तों, ये जो नोटिफिकेशन है ये food corporation of India FCI की ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, जहाँ से हम आपको इसके बारे में पूरी जानकारी देने वाले हैं। तो दोस्तों, इसमें जो है आपको रिक्वायरमेंट जारी की गई है Watchman के लिए। तो दोस्तों, बात करते हैं इसकी वैकेंसीज़ की और पे स्केल की। तो इसमें जो आपका पे स्केल रहेगा वो तेईस हज़ार तीन सौ से चौंसठ हज़ार रुपये तक रहने वाला है और इसमें जो आपकी मिनिमम एज लिमिट है वो अठारह साल है और मैक्सिमम एज लिमिट पच्चीस साल दी गई है। और दोस्तों, इसमें एससी के लिए बहत्तर पोस्टें जारी की गई है, ओबीसी के लिए एक सौ दो पोस्टें हैं, ईडब्ल्यूएस के लिए अठतीस हैं और जनरल कैटेगरी के लिए एक सौ अठाठ पोस्टें जारी की गई हैं। तो दोस्तों, टोटल इसमें आपको तीन सौ अस्सी पोस्टों के लिए आपसे इसमें ऑनलाइन आवेदन मांगे गए हैं। तो दोस्तों, इसके बाद हम नेक्स्ट बात करेंगे इसके जो आपको इसमें एजुकेशन क्वालिफिकेशन दी गई है। तो दोस्तों, जो नॉर्मल Watchman है उनके लिए जो है एट्थ पास वाले इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों, इसके बाद जो इसमें पुराने सिक्योरिटी गार्ड्स हैं उनके लिए फिफ्थ पास मांगी गई है। तो दोस्तों, ये जो क्वालिफिकेशन है ये आपकी एक नौ दो हज़ार इक्कीस तक कंप्लीट होनी चाहिए, तभी आप इसके लिए जो है अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों, इसके बाद जैसे ही आप इसमें और भी आपको कई कंडीशंस दी गई हैं वो आप इसकी नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर एक बार अच्छी तरह से रीड कर सकते हैं। तो दोस्तों, इसके बाद इसमें आपको एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया भी दिया गया है जो सिक्योरिटी गार्ड्स के लिए है, वो आप यहाँ से इसे अच्छी तरह से चेक कर सकते हैं कि इसमें आपको क्या क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरियाज दिए गए हैं। तो दोस्तों, इसके बाद इसमें आपका सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में बताया गया है। तो दोस्तों, इसका जो है आपको एक रिटन टेस्ट देना पड़ेगा जो कि आपका नब्बे मिनट का होगा। तो दोस्तों, इसमें जो है आपको एक सौ बीस मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होंगे, जिसमें आपका जनरल नॉलेज के, करंट अफेयर के, रीजनिंग के, इंग्लिश लैंग्वेज के और न्यूमेरिकल एबिलिटी के आपके इसमें क्वेश्चंस होंगे। तो दोस्तों, जो आपके रिटन टेस्ट है, जो आप सिक्योरिटी गार्ड्स वाले हैं उनके लिए भी नब्बे मिनट का ही एग्ज़ाम होगा, जिसमें आपको एक सौ बीस मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होंगे। तो दोस्तों, उनका भी इसमें आपको सिलेबस दिया गया है, वो आप यहाँ से इसे अच्छी तरह से रीड कर सकते हैं।
तो दोस्तों इसके बाद बात करते हैं कि इसमें जो आपका फिजिकल टेस्ट होगा उसमें क्या क्या होगा। तो दोस्तों जो इसमें आपका रनिंग वाला होगा उसमें मेल कैंडिडेट के लिए हंड्रेड मीटर की रेस होगी और फीमेल कैंडिडेट के लिए आठ सौ मीटर की रेस होने वाली है। बाकी एज वाइज आप यहाँ से देख सकते हैं कि कौन सी मेल के लिए कितने सेकंड दिए जाएंगे और फीमेल के लिए कितने, वो आपको यहाँ पर बताए गए हैं। तो दोस्तों इसके बाद जो है आपका लॉन्ग जंप होने वाला है, जिसके लिए आपको तीन चांस इसमें मिलेंगे। तो दोस्तों इसमें भी आपको मे, मेल और फीमेल के लिए एज वाइज यहाँ पर आपको इसके क्राइटेरियाज दिए गए हैं, वो आप यहाँ से इसे चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों थर्ड लास्ट में आपका जो है हाई जंप होने वाला है, जिसमें मेल और फीमेल के लिए अलग अलग क्राइटेरिया दिया गया है एज वाइज, वो भी आप यहाँ से इसे चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों इसके बाद जैसे ही आप इसको स्क्रॉल डाउन करोगे तो इसमें इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन और इंस्ट्रक्शंस दी गई हैं, वो आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों इसके बाद जैसे ही आप इसको स्क्रॉल डाउन करोगे तो नीचे आपको इसकी फ़ीस के बारे में भी बताया गया है कि जो आप ऑनलाइन अप्लाई करोगे तो उसमें आपको कितनी फ़ीस पे करनी पड़ेगी। तो दोस्तों ये आपको यहाँ पर एप्लीकेशन फ़ीस के बारे में बताया गया है। तो दोस्तों जो जनरल कैटेगरी के कैंडिडेट्स हैं उनको ढाई सौ रुपये पे करना पड़ेगा और जो एस सी एस टी या ओ बी सी वाले हैं उनके लिए ये फॉर्म बिल्कुल फ्री है। तो दोस्तों इसके बाद इसमें इस, इनकी ऑफिशियल वेबसाइट भी दी गई है जहां से आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों उसका लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप वहां से जो है अपने फॉर्म के लिए डायरेक्ट वहां से अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों इसके बाद बात करते हैं इसकी इंपॉर्टेंट डेट्स की। तो दोस्तों इसकी जो इंपॉर्टेंट डेट्स रहेगी उसमें आपका जो सबमिशन ऑफ ऑनलाइन फॉर्म है वो आपका बीस दस दो हज़ार इक्कीस से आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। और इसकी जो एप्लीकेशन फ़ीस है वो भी वो जो है उसकी लास्ट डेट आपको उन्नीस ग्यारह दी गई है। और जो आपकी लास्ट डेट है जनरे जो आप बैंक ई चलान के ज़रिए पे करोगे उसकी भी लास्ट डेट उन्नीस तारीख दी गई है। इसके बाद दोस्तों जो आपकी लास्ट डेट है ऑनलाइन एप्लीकेशंस की उन्नीस ग्यारह दो हज़ार बीस दी गई है। और इसके जो एडमिट कार्ड हैं वो आपको पंद्रह दिन बाद अनाउंस अनाउंस कर दिए जाएंगे। तो आप इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर लगातार विजिट करते रहोगे तो आपको इसके बारे में पूरी जानकारी मिल जाएगी। तो दोस्तों ये इसके बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन थी। तो दोस्तों इसके बारे में अगर आपकी कोई भी क्वारी है तो आप हमारे वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट कर हमसे इसके बारे में पूछ सकते हैं। और दोस्तों अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर एंड कमेंट करें ताकि आगे भी हम आपके लिए ऐसे ही और नई नई वीडियोज़ लाते रहें। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।